यस, इंटर वाले बच्चों, आपके लिए ना Icai ने इस बार मई 24 एग्जामिनेशन से जो आपका पेपर है ऑडिट वाला पेपर, उस ऑडिट वाले पेपर में आपके कुछ एग्जामिनेशन पैटर्न में चेंजेस आ गया है pertaining to, pertaining to multiple choice questions. तो क्या चेंजेस आ रहा है, इस वीडियो को पूरा देखना और वीडियो को लाइक करके बताना, राइट, आपको वीडियो कैसा लगा। और प्लीज़ अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आपका जो एमसीक्यू हुआ करता था वो एमसीक्यू पहले भी 30 मार्क्स का था, 30 मार्क्स का अभी भी है, उसमें कोई चेंज नहीं है। बट चेंजेस जो आया है, पहले हुआ क्या करता था, पहले Icai आपसे, अ, दो, अ, एमसीक्यू, अ, मतलब दो केस सिनारियो एमसीक्यू पूछता था, मतलब दो केस देता था सिनारियो, सिनारियो बेस्ड। तो सिनारियो बेस्ड एमसीक्यू आपके दो केस आते थे, लेकिन अब आपके तीन केस सिनारियो आएंगे। तो उसमें, अ, ऑब्वियसली आपके मार्क्स का जो पैटर्न है वो भी चेंजेस हो गया है। तो पहले क्या हुआ करता था, पहले 12 मार्क्स के एमसीक्यू के केस सिनारियो बेस्ड एमसीक्यू आते थे, अब Icai ने तीन पार्ट में इसको तोड़ दिया है, 10 मार्क्स, 8 मार्क्स और 6 मार्क्स, मतलब 24 मार्क्स का केस सिनारियो बेस्ड एमसीक्यू आएगा और 6 मार्क्स के, अ, 6 मार्क्स के एमसीक्यू, जिसमें 3 एमसीक्यू आएंगे, 2 मार्क्स, अ, मतलब 2 मार्क्स का एक एमसीक्यू होगा, मतलब 3 एमसीक्यू आएंगे एमसीक्यू क्वेश्चन जो कि 2 मार्क्स ईच एमसीक्यू होगा, तो 6 मार्क्स के एमसीक्यू ये बन गए। और आपके जो 24 मार्क्स के हैं केस सिनारियो बेस्ड एमसीक्यू, वो आपके टोटल हो जाएंगे 30 मार्क्स के एमसीक्यू। आपका पूरा पैटर्न है। लेकिन फ़र्क इतना आया है कि जो पहले आपके केस सिनारियो बेस्ड आते थे, दो केस सिनारियो आते थे, अब इतना आ गया है, 3 केस सिनारियो बेस्ड आपके एमसीक्यू पूछे जाएंगे ऑडिट में। और मार्क्स में भी पैटर्न में चेंजेस है, क्योंकि पहले स-, 8 मार्क्स और, अ, 4 मार्क्स के बेसिस पे एमसीक्यू के सिनारियो होते थे, 8 और 4 12, और अब की बार हो गया है 10, 8 और 6, मतलब 10 मार्क्स, 8 मार्क्स और 6 मार्क्स के बेसिस पे। और भी कुछ चेंजेस आए हैं, बाय the way जो मेजर चेंजेस था वो यही है। और वीडियो कैसी लगी तो प्लीज़ बताइएगा। Thank, thanks a lot, thanks for watching this video, God bless to all of you.